नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेईस, rahul gandhi कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, उनके लिए एक बहुत बड़ा दिन, क्योंकि जो राहत उन्हें हाई कोर्ट से नहीं मिल पाई, लोअर कोर्ट से नहीं मिल पाई, वो शायद सुप्रीम कोर्ट से मिल जाए, इस उम्मीद के साथ कल सुनवाई होनी है सर्वोच्च अदालत में। मानहानि केस जो उनके ऊपर हुआ है, दो साल की सजा उनको मिली है और इसके चलते उनकी सांसदी भी चली गई है और भविष्य को लेकर भी तलवार लटकी हुई है। तो राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या है इसके पीछे का गुणागणित, आज एक बार फिर से समझने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, हम लोग इसी शो में कई बार इस बारे में डिस्कस कर चुके हैं कि rahul gandhi को आ, क्या उनकी भविष्य की रूपरेखा हो सकती है। अब जब बिल्कुल घड़ी आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट, जो कि आखिरी दरवाज़ा है, rahul gandhi ने खटखटाया है, आ, क्या उम्मीद की जाए और अभी तक क्या रिएक्शंस जो कांग्रेस की तरफ से नजर आ रहे हैं?
देखिए, इक्कीस जुलाई की जो तारीख है वो बहुत महत्वपूर्ण भारतीय राजनीति के लिए, इसलिए कि ये मामला भले ही सुप्रीम कोर्ट में हो, अदालत में हो, लेकिन आ, इसके जितने भी परिणाम, जिसके इसके जितने भी नतीजे निकलने वाले हैं वो राजनीतिक पटल पर ही आने वाले हैं, क्योंकि मामला rahul gandhi के नाम से जुड़ा हुआ है।
हम्म
इक्कीस जुलाई की तारीख यानी कि शुक्रवार, और इसके पहले सात जुलाई की तारीख, जिस दिन गुजरात हाईकोर्ट ने यह फैसला दिया कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सूरत ने फैसला दिया था तेईस मार्च को, वो फैसला सही था।
हम्म हम्म
और अगर rahul gandhi का जो बयान उसे डिफेमेटरी माना गया डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सूरत के द्वारा तेईस मार्च को, तो वो सही माना गया था।
हम्म
और प्योरिटी इन पॉलिटिक्स बहुत आवश्यक है आज की तारीख में, ख़ासतौर पर ऐसे व्यक्ति के द्वारा जो इस दर्जे पे बैठा हो और जिसका दायरा इतना बड़ा हो।
हम्म
ये कहते हुए सिंगल जज बेंच ने उस फैसले को बहाल रखा था, यानी कि वो जो एक पहली राहत की जगह थी उस जगह पे राहत तो नहीं मिली थी। अब ये दूसरा दरवाज़ा है और ये फाइनल दरवाज़ा है।
हम्म
जाहिर है पूरे देश की निगाहें इक्कीस जुलाई की तारीख को बहुत ही ध्यानपूर्वक ऑब्जर्व कर रही हैं, और कल जस्टिस चंद्रचूड़ और उनके दो साथी जज जब इस पर फैसला लेंगे तो जाहिर है कि ये फैसला rahul gandhi को प्रत्यक्ष रूप से और भारतीय राजनीति को यूँ आप कह लीजिए कि एक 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 बड़े निर्णायक तरीके से प्रभावित करेगा, क्योंकि फैसला अगर बहाल रह जाता है तो rahul gandhi आठ सालों के लिए
हम्म
कोई चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, राजनीति से बाहर हो जाते हैं। और अगर जो नहीं होता है तो फिर तो इतना बड़ा भूचाल आएगा। अगर राहत मिल जाती है भारतीय राजनीति में तो फिर यूँ समझ लें आपके विपक्ष की राजनीति जो कि अपने नए नाम के साथ एक बार फिर से वो नई ऊर्जा के साथ आगे आना चाहती है, उसे एक नई ताकत, एक नया कह सकते हैं जिसे अंग्रेजी में कहते हैं शॉट इन the arm, अचानक से उसे इतना बल मिल जाएगा। और क्योंकि फोरफ्रंट पर rahul gandhi आज की तारीख में विपक्षी आंदोलन के हैं, लिहाजा इक्कीस जुलाई तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये दो हज़ार चौबीस के चुनाव के लिहाज से कह सकता हूं कि इससे महत्वपूर्ण शायद ही कोई तारीख
आपने विपक्षी बैठक का भी जिक्र किया, विपक्षी जो गोलबंदी बनी है, इंडिया उसका नाम रखा गया है, उसका जिक्र किया। rahul gandhi अभी बेंगलुरु बैठक में बहुत ज़्यादा फ्रंट पर हों ऐसा नज़र इसलिए नहीं आया क्योंकि सोनिया गांधी की मौजूदगी थी। अगर rahul gandhi को राहत मिल जाती है तो सोनिया गांधी की जगह पर rahul gandhi नज़र आएंगे मुंबई में जो बैठक होने वाली है, और अगर नहीं होता है तो सोनिया गांधी फिर से उसको आगे बढ़ाती हुई नजर आएंगी। क्या ये आ, समझ मेरी जो है सही जा रही है?
हो। देखिए, आपकी समझ में थोड़ा जोड़ना चाहूँगा। जो बेंगलुरु की बैठक थी उसमें कांग्रेस के नेताओं की ये प्राथमिकता थी कि वो अपने आप को सब नेताओं के आगे, सभी नेताओं पे छाए छा गए, कुछ इस तरह का वो शो नहीं होने देना चाहते थे। वो चाहते थे कि हम तमाम विपक्षी दलों में से एक दल हैं, भाव यही रहे, क्योंकि ये शिकायत हमेशा रहती है बाकी के विपक्षी दलों की कि कांग्रेस अचानक से एल्डर ब्रदर प्ले करने लग जाती है और वहाँ वो असहज हो जाते हैं कि अगर वो एल्डर ब्रदर प्ले करेगी तो जहाँ से भी जो राजनीतिक दल के नुमाइंदे वहाँ थे उन सब जगहों पर कांग्रेस है, तो कांग्रेस उनसे सीट बंटवारे में फिर वही एल्डर ब्रदर की भूमिका निभाना चाहेगी। तो जाहिर है कि होस्ट तो कांग्रेस पार्टी ही थी, डी के शिवकुमार और सिद्धरामैया मुख्यमंत्री यही दोनों थे। लेकिन आपने देखा होगा कि rahul gandhi और सोनिया गांधी बहुत ही डिफाइंड रोल्स में रहे। उन्होंने कोई आगे बढ़ चढ़ करके सबों का स्वागत करने के लिए या यूँ कह ले कि एज ए होस्ट प्ले करने के लिए उन्होंने कोई प्रयास नहीं किया। वो उन्होंने जिम्मेदारी मुख्यमंत्री को ही दे रखी थी। और आप मुंबई की जब बात कह रहे हैं, मुंबई जब आप पहुंचेंगे तो आप पाएंगे कि वहाँ पर होस्ट उद्धव ठाकरे और शरद पवार होंगे। तो ये रणनीति है विपक्ष की
कि अलग अलग राज्यों में जाएं और वहाँ के जो प्रमुख हैं, हाँ, जो स्थानीय नेतृत्व है वो संभाले चीज़ें।
स्थानीय लोग हैं, हाँ, ताकि ये भाव नहीं आए।
हाँ,
ये जो बिग ब्रदर वाली बात से आ, कांग्रेस पार्टी के प्रति एक दुराग्रह हो जाता है, तो वो ना हो कि भाई वो ज़्यादा सीटें ले लेती है या वो सीटें ऐसी भी ले लेती है जहां उसकी जीत की संभावना नहीं है, लेकिन चूंकि वो देश की बड़ी पार्टी है तो उन जगहों पर भी सीट मांगती है जहां पर उसकी जीत की संभावना नहीं है।
इसीलिए यही राजनीतिक सोच की या फिर वो दूरदृष्टि की कमी रही कि ये खबरें चलने लगी कि नीतीश कुमार बड़े नाराज़ हैं, क्योंकि जब पटना में वो थे तो पूरी तरीके से नेतृत्व उनके हाथ में था और कहा यह जा रहा था कि उनसे एकदम से नेतृत्व छीन लिया गया और कांग्रेस ने अपने हाथ में ले लिया, इसलिए बड़े नाराज़ हैं, इसीलिए आ गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुए और फिर बात भी नहीं कर रहे थे आने के बाद। हालांकि बाद में उन्होंने जवाब दिया कि ये सब चीज़ें नहीं है, लेकिन ये शायद उस टाइम पर लगा,
देखिए, ये तो था कि
पोस्टर भी लग गए उनके खिलाफ।
नीतीश कुमार इस नाम को लेकर के थोड़े असहज जरूर थे बाद में, हालांकि उन्होंने इसको एक्सेप्ट कर लिया है।
हाँ, हम्म,
और ऐसे बहुत मौके आएंगे विपक्ष में भी और सत्ता पक्ष में भी, जहां आपको भले ही कोई चीज़ बहुत अच्छी ना लगे, लेकिन आपको चूंकि सामूहिकता एक बहुत बड़ी चीज़ होती है तो उसमें आपको स्वीकारनी पड़ती है,
बिल्कुल। हम्म, नहीं, कहा जाता है घर में चार बर्तन होते हैं तो वो बजते तो वही हैं।
जाहिर है आपको स्वीकारनी पड़ती है।
<laughs> तो हाँ बिल्कुल।
तो उन्हें ये लग रहा था कि इंडिया जो शब्द है वो दरअसल देश का नाम है, तो इंडियन कर दें क्या इसे, या कुछ ऐसा और नाम इसके आगे कोई और विशेषण जोड़ दें, कुछ ऐसा कर दें ताकि इंडिया वर्ड जो है वो आ, बिहार के परिप्रेक्ष्य में वो सोच रहे थे।
हम्म हम्म हम्म
बिहार मतलब ग्रामीण पृष्ठभूमि वाला राज्य है, वो आ, कुछ पूरी उत्तर प्रदेश कह लें या बिहार कह लें, तो उसमें इंडिया और उससे कितना संदेश जाएगा, तो वो उनकी कुछ आ,
हम्म वो थोड़ा लग्जरी वाला फील करा रहा था।
हाँ उनकी रिजर्वेशंस थी। लेकिन जो बात सबों को स्वीकार हो रही थी कि इंडिया एक ऐसा शब्द है जो देश का नाम ही नहीं बल्कि सबों के दिल में बसा हुआ एक भाव भी है, और अगर हम ये नाम रखते हैं तो हमारा विरोध कैसे करेंगे, उनके लिए बड़ा यूनिक एक सिचुएशन होगा जो इसका विरोध करेंगे।
हम्म हम्म
और भारतीय जनता पार्टी, मान लीजिए इस बात को कि अचानक से थोड़ी सी लड़खड़ा गई जहाँ तक इसके विरोध का सवाल था।
हम्म
मैंने देखा कि हेमंत विश्व शर्मा ने तुरंत में लिख दिया कि मैं chief minister of Bharat, Assam Bharat, है ना, chief minister of Assam India लिखा हुआ था।
हम्म India, हाँ हाँ, हम्म
अब वो भूल गए कि उनकी पार्टी की ट्विटर हैंडल पर लिखा हुआ है B J P for India.
<laughs> हाँ बिल्कुल।
Bharatiya Janata Party का ट्विटर हैंडल अगर आप देखें तो बीजेपी फॉर इंडिया लिखा हुआ है।
हम्म
तो इंडिया के साथ कोई और दो दो शब्द जो हैं वो दोनों संदर्भों में अलग अलग हैं।
हम्म
इंडिया हमारे देश का नाम है और वहाँ वो है Indian National Developmental Inclusive Alliance, उसका एक्रोनिम है, छोटा करने के बाद वो इंडिया है।
हम्म बिल्कुल।
और ये एक संयोग भी हो सकता है।
हम्म हम्म
जैसे मान लीजिए कि रासुका हम बोलते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट है, तो रासुका तो हम अपनी सुविधा के लिए बोलते हैं, रासुका उसका नाम नहीं है, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून नाम है।
हाँ, हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
तो इसीलिए इंडिया वो नहीं है, वो है Indian National Developmental inclusive alliance.
हम्म।
अब उसको शॉर्ट करके तो थोड़ा सा लड़खड़ाई, हाँ, और इसमें rahul gandhi की बड़ी भूमिका थी, क्योंकि rahul gandhi एक शाम पहले डिनर हुआ तो डिनर में ही ये बात प्रस्ताव के तौर पर वो रखना चाहते थे, लेकिन पहले उन्होंने कहा अपने सहयोगियों को कि ये नाम हमें तो अच्छा लग रहा है, आप पहले ममता जी से पूछिए कि उनको कैसा लग रहा है, और फिर ममता जी से कहिए कि वो सामने इसको लेकर के आएँ, और क्योंकि अगर कांग्रेस लाती है तो फिर वो एक अलग सी बात होगी।
अब खैर उसके खिलाफ तो केस वेस भी हुआ है। हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म
तो जैसा कि आपने बताया अभी कि वो थोड़ा सा बैकफुट पर, जिसे हम क्रिकेट के लैंग्वेज में कहते हैं, खेलना चाह रहे थे, और जाहिर है कि उनके दिमाग में ये केस भी रहा होगा।
हम्म
वो सत्रह तारीख की हम बात कर रहे हैं, इक्कीस तारीख को ये इतना बड़ा निर्णायक केस है जो उनकी ज़िंदगी को बदल सकता है और उन्हें एक्टिव पॉलिटिक्स से एक लगभग एक दशक के लिए बाहर कर दे सकता है।
हम्म
तो हम उस केस के बारे में बात करें उसके पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि वो जो एक मनः स्थिति थी जिसमें उन्होंने कैसे तय किया और उन्होंने कहा ममता जी को, और ममता जी को अचानक ये नाम बड़ा अच्छा लगा। बस वो ये इसको एक आध शब्द वो इधर उधर चाहती थी, लेकिन ये हुआ कि भाई वो चाहती थी कि न्यू जोड़ दें कहीं पे हम, लेकिन सबों को लगा कि नहीं, इंडिया इसको रखा जाए। तो <coughs> India's new developmental inclusive alliance वो ये चाह रही थी।
हम्म।
तो लेकिन लोगों को लगा कि ना इन ये ये जो इंडिया इंडियन नेशनल जो है एक भाव इसको रहना चाहिए, और आ, उन्होंने ही सबसे पहले इसको अनाउंस किया।
नेशनल वाला जो। हम्म हम्म।
और जाहिर है कि ये जेस्चर शो करने के लिए था कि कांग्रेस कोई बिग ब्रदर नहीं है।
अच्छा, क्योंकि हम लोग rahul gandhi की बात कर रहे हैं तो राजनीति में ये कहा जाता है कि जो दो बड़े नेता होते हैं वो एक सीट से इसलिए नहीं लड़ते हैं ताकि दोनों संसद पहुंचे अलग अलग सीट से और संसद में अपनी बात रखें और इस देश के लिए कुछ अच्छा करें। तो अगर बीजेपी के लिहाज से देखा जाए, और बीजेपी अभी तक जो समझती रही है कि, या फिर विपक्ष भी आ, कुछ वक्त पहले तक ये समझता रहा है कि rahul gandhi के होने से बीजेपी को फ़ायदा होता है, तो बीजेपी भी ये चाहेगी कि rahul gandhi मैदान में डटे रहें, क्योंकि rahul gandhi के होने से बीजेपी जो कहती है कि हमें फ़ायदा ही होता है, या फिर विपक्ष भी जो कहता है फ़ायदा ही होता है, तो इसमें अगर rahul gandhi को राहत नहीं मिलती है तो एक कांग्रेस के लिए तो एक तरह से ख़राब बात होगी, बीजेपी के लिए भी होगी अगर इस एंगल से सोचे तो।
देखिए, सेम व्यक्ति का अलग अलग समय पर जो परसेप्शन होता है वो जनता अलग अलग तरीके से तय करती है। मैं आपको उदाहरण देता हूं कि वर्ल्ड वॉर टू के समापन का दौर चल रहा था। Winston Churchill world war two में ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे।
हम्म
बहुत ही फेमस बड़े पर्सनालिटी कहे जाते हैं विंस्टन चर्चिल, और उनकी खुददारी, उनका कद्दावर व्यक्तित्व, तो उसने आ, कहा यह जाता है कि जो एलाइड पावर्स थीं, एक्सिस और एलाइड, एक्सिस मतलब हिटलर वाला फोर्स, एलाइड पावर्स जो उनका विरोध कर रहे थे यूरोपियन और अमेरिकन्स, तो एलाइड पावर्स का सबसे प्रमुख चेहरा विंस्टन चर्चिल थे। तो चर्चिल जो इतने बड़े नेता थे वॉर टाइम में, और उन्होंने जीत दिलाई एलाइड पावर्स को, और हिटलर को हार मिली, उन्होंने आत्महत्या कर ली, और इस तरह से वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ। वही विंस्टन चर्चिल जब वॉर के खत्म होने के बाद चुनाव हुआ तो हार गए चुनाव,
हम्म
क्योंकि जनता ने उनको वॉर टाइम प्राइम मिनिस्टर के रूप में तो बहुत सराहा, लेकिन जब रिकंस्ट्रक्शन और पीस इसकी बात थी तो उनके उनके बयान इतने अग्रेसिव आते थे, ऐसा नहीं लगता था कि वो जो शांति काल है, जो शांति का काल होने जा रहा है, पीस टाइम जो होने जा रहा है, उसके लिए वो उपयुक्त हैं।
हम्म
तो वहाँ के वोटर्स ने ये तय कर लिया कि इस वक्त हमें कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो शांत प्रकृति का हो और वॉर की वजह से जो नुकसान देश को हुआ है उसको फिर से रिकंस्ट्रक्ट करे, और उन्होंने क्लेमेंट एटली को आ, चुना।
हम्म
और इस तरह से आप सोचिए कि कितना कद्दावर व्यक्ति को तो समय समय पर वही व्यक्ति जनता के द्वारा अलग तरीके से परसीव किया जाता है। आपने rahul gandhi की बात की, अब rahul gandhi को जिस तरह से पहले लिया जाता था वो यकीनन एक तरह से बीमा बन गए थे कि भाई अगर rahul gandhi बनाम प्रधानमंत्री मोदी होता है तो प्रधानमंत्री मोदी जीतेंगे।
आज की डेट में राहुल गांधी हम्म हम्म इस बार भी दो बार तो जिक्र अमित शाह जी ने भी कर दिया।
खुद कर दिया है दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार उन्नीस में भी।
हम्म
और उतना ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने ही नहीं, विपक्ष में भी बहुत से लोग कह रहे थे इस बात को, notably very important Mamata Banerjee खुद कह रही थी कि आ, उनको नहीं होना चाहिए, वो जीत आसान कर देते हैं। और ये ज़्यादा दिन पहले की नहीं बात है, बस आ, साल भर पहले की बात है जब उन्होंने,
rahul gandhi ने खुद ममता बनर्जी के लिए ये बात कही थी।
हाँ कि भाई हाँ तो, लेकिन आपको जान के आश्चर्य होगा कि इसी बेंगलोर में जब बैठक हुई तो ममता बनर्जी ने कहा our favourite Rahul Gandhi, है ना, the leader of the alliance.
<laughs> उदाहरण भी कही दिए थे। हम्म
तो देखिए परसेप्शन कैसे बदलता है। इसीलिए मैंने आपको विंस्टन चर्चिल,
वो कर्नाटक की जीत, वो हिमाचल की जीत, और उसके बाद वो भारत जोड़ो यात्रा, और जो अभी इस वक्त में मौजूदा वक्त में भी rahul gandhi लगातार जो उनके जगह जगह जाकर जो लोगों से बातचीत कर रहे हैं, वो एक पॉपुलैरिटी तो है ही।
भारत जोड़ो यात्रा, हाँ, तो वो जो नब्ज उन्होंने पकड़ा है और थाम रखा है उसे भारत की भावना जो है उसको उन्होंने पकड़ा है। ऐसा लोग उन
ग्रामीण भारत भी देख रहे हैं। और उस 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 जो शहरी जो क्षेत्र है उसमें भी जो गरीब तबका है, जो सिर्फ खाता रोटी खाता है, उसके पास भी पहुंच रहे हैं, मैकेनिक के पास भी पहुंच रहे हैं।
सब सब जानते हैं कि वो राजनीति ही कर रहे हैं, उन्होंने समाज सेवा शुरू नहीं कर दी है, प्योर पॉलिटिक्स ही कर रहे हैं।
हम्म हाँ बिल्कुल।
लेकिन वो जो पॉलिटिक्स उनका अंदाज है करने का, व्यक्ति का जो परसेप्शन है वो बदल गया है नेताओं के नज़र में, समाज के नज़र में।
वो क्या अब पुराने हम्म अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगा, पुराने दौर की राजनीति और rahul gandhi की जो राजनीति अभी चल रही है मौजूदा वक्त में, क्या उसमें कोई समानता है? जैसे आ, मैंने बहुत जगह लोगों से सुना पढ़ा कि गांधी जी लोगों के बीच में जाते थे तो इसलिए वो फेमस हुए, या फिर वो उस दौर के जितने भी नेता थे वो लोगों के बीच में रहते थे इसलिए ज़्यादा फेमस हुए। आ, जो आ, इस दौर के लालू प्रसाद यादव ले लीजिए नब्बे के दौर के, या फिर मुलायम सिंह यादव ले लीजिए, वो इसलिए क्योंकि लोगों के बीच में जाते थे, लोगों से जुड़ाव था उनका, इसलिए वो इतने मजबूत। आज भी उनके जो आ, आ, बेटे हैं, जो उनके बच्चे हैं, वो उस चीज़ का लाभ उठा रहे हैं, लेकिन वो उतने जुड़ नहीं पाए क्योंकि वो ज़मीन पर उतने रहते नहीं। तो ज़मीन पर रहना, क्या rahul gandhi को पुरानी वाली राजनीति फिर से दोहराने की कोशिश कर रहे हैं?
आपने विषय तो आज अलग रखा है, लेकिन <laughs> तो चलिए ठीक है, इस इस प्रश्न के बाद आपके विषय पर फिर लौट आएंगे जो अदालत में मामला है।
नहीं, मैं क्योंकि रा... नहीं क्योंकि rahul gandhi हम्म हाँ।
लेकिन ये बहुत बहुत बढ़िया बात आपने उठाई है। देखिए, उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी स्वदेश उन्नीस सौ पंद्रह में आए, उन्नीस सौ सत्रह में स्वदेश भ्रमण उन्होंने शुरू किया और चंपारण की यात्रा उन्होंने की।
हम्म हम्म
और वो अक्सर वो ट्रैवल करते थे थर्ड क्लास, उसमें थर्ड क्लास हुआ करता था ट्रेनों में, first class, second class, third class.
हम्म
Third class का कॉन्सेप्ट उसके बाद ख़त्म ही हो गया। तो थर्ड क्लास में वो ट्रैवल करते थे क्योंकि जनमानस उसमें यात्रा करता है।
हम्म
उन्होंने पोशाक जो है वो उसी समय अपना ली, धोती, और जिस तरह से उस बचे हुए हिस्से को धोती के वो लपेट लेते थे और उतना ही यूज़ करते थे कमर के नीचे ताकि थोड़ा बच जाए और ऊपर जिस तरह की उन्होंने पोशाक ली है।
हम्म लपेट लिया।
और ऐसा नहीं है कि एक वृद्ध गांधी ही वैसा पहना करते थे, युवा गांधी जब लौट कर आए थे वो, तब भी वो उसी तरह से उन्होंने अपना एक ड्रेसिंग किया, वो लोगों के बीच गए और भारत को उन्होंने समझ समझने की कोशिश की, भारत भ्रमण किया उन्होंने।
हम्म
और पहला आंदोलन नीलहों की आ, की कॉज, उनको जो इंडिगो कल्टीवेशन जो चंपारण में हो रहा था और उनसे ज़बरदस्ती कराया जाता था कि भाई आप इंडिगो ही आप बोएंगे, नील, वहाँ जाकर उन्होंने आंदोलन किया।
हम्म हम्म हम्म
उन्नीस सौ सत्रह देश की आज़ादी कब हुई? उन्नीस सौ सैंतालीस, मात्र तीस साल।
जस्ट थर्टी इयर्स में गांधी ने देश को आज़ाद कराया।
तीन दशक लगे लेकिन।
तीन दशक कितना छोटा काल है।
हम्म
जो ईस्ट इंडिया कंपनी सत्रह सौ सत्तावन में आ गई थी, जो सौ सालों के बाद अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, जो विद्रोह इतना बड़ा था, लोग बाग जाने गई, उसके बाद एक साम्राज्य ब्रिटिश एम्पायर के अंदर हम आ गए और उनके सारे सिपाही यहाँ मौजूद, अफसर मौजूद और कड़े कानून, वो I P C ला रहे हैं, सी आर पी सी ला रहे हैं, सारे कानून उनके द्वारा, और इतनी बड़ी व्यवस्था के खिलाफ वो अकेला गांधी।
हम्म हम्म
मात्र तीस साल क्या होते हैं, तीस साल तो इस दिल्ली में हमें प्रवास करते हो गया।
हम्म हम्म
तीस साल तो बहुत कम अवधि होती है इस बड़े देश को गुलामी से आज़ाद कराने के लिए, क्योंकि उन्होंने लोगों को समझा। और बाद में उनके, आपने ये विषय छेड़ा, इस पर तो बहुत लंबी बात हो सकती है। उन्होंने मात्र तीन बड़े आंदोलन किए हैं, लेकिन उनके नाम पे कितने आंदोलन हो गए। देखिए, उन्होंने एक किया जो कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट नाइनटीन ट्वेंटी one का, दूसरा उन्होंने डांडी मार्च किया नाइनटीन थर्टी, और उसके बाद quit India movement nineteen forty two.
हम्म हम्म बिल्कुल।
इसके अलावा गांधी के नाम कोई और बड़ा आंदोलन नहीं है। उसके बाद वो प्रेरणा बने, he became the headquarter of the movement. Gandhi टोपी उन्होंने कभी नहीं लगाई, पर उनके नाम पर गांधी टोपी लगा करके लोग मरने के लिए, देश के लिए जान देने के लिए, सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार हो गए।
हम्म
वो ऊर्जा उन्होंने देश के लोगों में जगा दी, क्योंकि वो लोगों से जुड़ गए जाकर के, उनके कॉजेज से जुड़ गए। उन्होंने क्यों नमक को पकड़ा? उन्होंने नीलहों की खेती, किसान को पकड़ा। उन्होंने वो नमक बनाने वाले जो लोग हैं, आम लोग, उनके कॉज को उठाया।
हम्म
और इस तरह से ये कोई राजनीतिक आंदोलन नहीं थे, ये उनके विषय थे, उनके आर्थिक विषय थे जिसको कि उन्होंने छुआ, चाहे नीलहों की बात कर लें, चाहे नमक आंदोलन की बात कर लें।
हम्म
लेकिन ये देखिए कैसे सामाजिक आंदोलन में कन्वर्ट होता है, पॉलिटिकली कैसे वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
लेकिन जब rahul gandhi यही काम करते हैं, मान लीजिए वो जाते हैं किसानों के बीच में जाते हैं, तो लोग कहते हैं देखिए तो माइक लगाए हुए हैं, ये नए ज़माने के कैमरा जीवी हैं, ये तो देखिए।
देखिए, फोटो तो हमें गांधी जी की भी मिलती है, उस समय वीडियो और वीडियो भी मिलते हैं।
<laughs>
गांधी के बारे में कहा जाता है he is one of the most photographed persons in the history of the world.
हम्म
दुनिया के इतिहास में सबसे ज़्यादा जिन लोग जिनके फोटोग्राफ्स खींचे हुए हैं, उनमें से जो चुनिंदा लोग हैं उनमें से वो हैं। तो ये कहना गलत है कि अरे अगर वो संदेश नहीं जाएगा लोगों तक तो पॉलिटिकल कम्युनिकेशन का ही तो माध्यम है ना।
अच्छा, क्या जाना, मात्र जाना ही वो हौसला अफजाई नहीं कर देता पार्टी का भी और उन लोगों का भी जिनसे मिले हैं?
कम से कम देखिए इस मामले में तो कर ही रहा है। rahul gandhi को उसने एक नया कलेवर दिया है, एक नई पहचान दी है।
हम्म
और दो हज़ार उन्नीस में करीब साढ़े चार लाख से वो जीत करके वायनाड से आए थे।
हम्म
यही सारी बातें जो हैं, he is at the vanguard of The opposition movement in the country, जो विपक्ष की एक लड़ाई अभी है उसके फोरफ्रंट पर है वो।
हम्म
और ये दलील संभवतः कांग्रेस की तरफ से रखी जाएगी कि अगर ये मामला यूं ही रह जाता है, कोई तब्दीली नहीं आती है इस फैसले में, तो होने क्या वाला है कि कोई एक ऑर्डिनरी व्यक्ति होता और उसके ऊपर फैसला होता तो ये केवल उसे ही संबद्ध करता, लेकिन यहां ये होने जा रहा है कि ये मामला केवल rahul gandhi को नहीं बल्कि वो जो विपक्षी आंदोलन है उसके साथ भी।
बिल्कुल। यानी कि rahul gandhi ने पिछले कुछ महीनों में या फिर पिछले कुछ सालों में ऐसी छवि गढ़ी है या फिर अपने आप को उस काबिल बनाया है कि अब उनका राजनीति में रहना और विपक्ष की राजनीति में, क्योंकि चौबीस के इलेक्शन आ रहे हैं इस लिहाज से भी देखेंगे कि विपक्ष की राजनीति में रहना बहुत ज़रूरी है, ताकि बात जब लड़ाई की हो तो जो पावर्स हैं, जो जो दो धड़े हैं, वो बराबरी से कम से कम लड़ पाएँ। तो ये बात कोर्ट में, कोर्ट ध्यान में लाया जाएगा जब वहाँ कोर्ट में बातचीत होगी rahul gandhi की।
लेकिन हाँ, पर ये कोई legal point तो है नहीं, देखिए ये लीगल पॉइंट नहीं है, लेकिन लेकिन आपने खुद कहा ये कोई कानूनी पहलू नहीं है जिस पर रिलीफ आप मांग सकते हैं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है।
नहीं, लीगल पॉइंट नहीं है, लेकिन एक
लेकिन सुप्रीम कोर्ट का दो हज़ार अठारह का एक जजमेंट है, लोक प्रहरी जजमेंट।
हम्म
लोक प्रहरी जजमेंट में उन्होंने कहा है कि जब आप ये फैसला देते हैं कि दो साल के लिए कोई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव अगर दंडित होता है तो फिर वो दो साल प्लस छः साल और चुनाव नहीं लड़ता है, तो उस वक्त होता क्या है कि वो जहां से चुना गया है, वो जहां से चुना गया है उस कंस्टिट्यूएंसी का जो एक वोटर वर्ग है जिसने उन्हें चुनकर के भेजा था, यह अन्याय उसके साथ भी होता है।
हम्म हम्म इस बात को तो रखा गया है, कहा गया है।
और ये ये बात कही गई थी नीचे की अदालत में, नहीं सुनी गई, पर सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के दो हज़ार अठारह का फैसला है लोक प्रहरी, वो मामला क्या अप्लाई होता है rahul gandhi के मामले में या नहीं होता है, कोर्ट तय करेगा। लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आ, सामने लाया जाएगा कि उसमें आपने रिलीफ दिया है, उसमें इस मामले में रिलीफ दिया गया है, क्योंकि ये एक ऐसे व्यक्ति को संबद्ध करता है जो कि कहीं से सांसद था और वो सांसद जो कि साढ़े चार लाख वोटों से चुनकर के आया था, तो उन तमाम लोगों का एक प्रतिनिधित्व करने वाला व्यक्ति आज उनके साथ नहीं है।
हम्म
तो ये क्या एक व्यक्ति के कुछ शब्दों की वजह से उन तमाम साढ़े चार लाख लोगों को भी आप दंड करेंगे या जितने भी वोट उनको आए थे, पहली बात। दूसरी बात ये भी कही जा रही है और जो बहुत एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रखा जाएगा कांग्रेस की तरफ से, वो ये है हिमांशु कि कहा यह जा रहा है कि मोदी सरनेम के जो लोग हैं वो करीब देश में तेरह करोड़ हैं। ये आंकड़ा कहाँ से आया है मुझे नहीं पता है, पर यह बात कही गई है। तो इस पर जो डिफेंस है वो ये कह रहा है कि इतनी बड़ी तादाद है, एक ही करोड़ है मान लीजिए अगर, तो इतनी बड़ी अगर तादाद है तो उसमें जिन्हें बुरा लगा है वो भारतीय जनता पार्टी के कारिंदे ही क्यों हैं, उनके विधायक ही क्यों हैं, उनके ही सांसद क्यों हैं?
हम्म
मोदी सरनेम वाले इस देश में गैर राजनीतिक लोगों की एक लंबी चौड़ी तादाद है, बहुत बड़ी तादाद है, और ये संभव बात है इसमें कहीं।
हम्म
लेकिन और एक राज, लेकिन rahul gandhi के खिलाफ केस करने वाले या तो सुशील मोदी है, नहीं पूर्णेश मोदी है, और कौन है?
और सिर्फ एक राज्य में नहीं है, अलग अलग राज्यों में। हम्म हम्म
तो क्या ये पॉलिटिकली इंस्पायर्ड है, राजनीतिक रूप से प्रेरित है?
राजनीतिक
ये तमाम पक्ष होंगे जो कि अभिषेक मनु सिंघवी चूंकि उनके लॉयर हैं rahul gandhi की तरफ से, वो अपनी बातें रखेंगे। ये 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 जो दलीलें हैं ये कांग्रेस की तरफ से रखी जा रही हैं। पूर्णेश मोदी का ये कहना है कि अगर इस आ, उन, उनके पक्ष का कहना है कि अगर इस स्तर का व्यक्ति
हम्म
अगर राजनीति में सुचिता की बात को नहीं सराहेगा, जानते हुए जानते हुए कि डेमोक्रेसी में स्पीच जो है, शब्द ही ब्रह्म है, अगर स्पीच को आप सही नहीं रखते हैं फिर डेमोक्रेसी के मायने नहीं रह जाते हैं।
नहीं, हालांकि इस दौर में मुझे लगता है चौदह के बाद तो ख़ास तौर पे जो आक्रामक रुख नेताओं का नज़र आता है और उस बीच वो भावनाओं में बह के बहुत सारी बातें कह जाते हैं, तो नेता तो बहुत सारे ऐसे हैं जिनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। सवाल तो ये भी लोग पूछते हैं कि इतना बड़ा कौन सा गुनाह कर दिया कि वो अब दो साल की सज़ा पहले ये भुगते हैं पर छः साल के लिए और बैन हो जाए।
बहुत इंपॉर्टेंट बात कही आपने कि कानून बनाने वाला पार्लियामेंट, पार्लियामेंट कोई कानून जो बनाता है तो सजा का जो प्रावधान होता है उसमें एक मैक्सिमम पनिशमेंट होता है।
तो हम्म हम्म
दो साल डेफेमेशन के इस केस में मैक्सिमम पनिशमेंट है, तो कोर्ट इस फैसले पर कैसे पहुंचा? देखिए, दोषी मानना एक बात होती है, चलिए दोषी माना गया, पर दोषी माना आपने और मैक्सिमम पनिशमेंट देने लायक ये दोष है, ये कैसे आपने तय किया?
हम्म
सुप्रीम कोर्ट इस पक्ष पर भी ध्यान देगा। एक साल की भी सजा हो सकती थी, छह महीने की भी हो सकती थी, एक महीने की भी हो सकती थी, पर आपने दो साल दिया। इस दो साल से कुछ और भी चीजें होती हैं।
हाँ,
एक साल नौ महीने उनतीस दिन दिया होता तो उनकी सांसदी नहीं जाती, जो दलीलें दी जा रही हैं।
अदालत का फैसला अदालत ही रिव्यू करेगी।
<coughs> हाँ,
अब सुप्रीम अदालत रिव्यू करेगी तो हमें ये उम्मीद है कि बेहतर होगा।
तो क्या तो क्या ये कम हो सकता है?
हम्म
अभी सस्पेंड किया गया है जो फैस, फैसला आया है उसे। कल जब फैसला आएगा तो उसमें या तो उस कन्विक्शन को स्टे करा जाएगा, है ना, या उसे सस्पेंड किया जाएगा।
हम्म
जैसे ही अगर स्टे होता है, मान लीजिए अगर स्टे होता है, तो सांसदी बहाल हो जाती है और संसद का सत्र चल रहा है और rahul gandhi की वापसी हो जाती है, तो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल डेवलपमेंट ये हो जाएगा।
इक्कीस तारीख बहुत बड़ी रहने वाली है राजनीति के लिहाज से, और rahul gandhi के भविष्य का फैसला भी क्योंकि इस तारीख को आगे बढ़ेगा कि आखिर rahul gandhi का भविष्य क्या रहने वाला है राजनीति में। हालांकि जिस कलेवर के साथ, जिस तेवर के साथ rahul gandhi मैदान में उतरे हैं, वो तो कहते हैं मुझे ज़िंदगी भर के लिए आप बैन कर दीजिए तब भी मैं ऐसे ही लड़ता रहूँगा। लेकिन एक नेता का संसद में होना या फिर विधानसभा में आ, होना ज़रूरी है, क्योंकि वो जनता का प्रतिनिधित्व करता है। तो ऐसे में उनकी बातें, उनकी सोच को वो वहाँ पर रखता है। हालांकि rahul gandhi को राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये तो इक्कीस तारीख को जब कोर्ट बताएगा तभी पता चलेगा कि क्या रुख है कोर्ट का। आपको क्या लग रहा है इस मामले को लेकर, हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।